अगर आप बैंक से जोड़ी जानकारी चाहते हैं तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आखिरकार जो अकाउंट्स होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं और हर प्रकार के जो चीजे होती है उसके बारे में मैं आपको डीटेल के साथ पूरी इंफोर्मिशन के साथ और प हमें इस account में क्या features मिलते हैं इस account में क्या features मिलते हैं इसका क्या फायदा होता है इसके क्या terms and conditions होते हैं यह अगर आप जानते हैं तो आप सही तरीके से अपने पैसे का invest कर सकते हैं और उस पैसे का सही तरीके से इंस्तिमाल करकर आप भी अपने जो futures planning है उसको कर सकते हैं और उसके अनुसारी सारा मामला शेयर कर सकते हैं तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि आखिरकार आपके एकाउंट जो है कितने परकार के होते हैं और हर परकार की information जो है personally मैं आपको पूरे information पूरे data के साथ आपको शेयर करने वाला हूँ उससे पहले मैं चाहूंगा कि हमारे ओफिशियल चैनल टेक्निकल दुनिया को सब्सक्राइब करके जरूर दो जाए तो चलिए शुरू करते हैं तो आप सभी को पता होगा कि सिर्फिंग अकाउंट और करेंट अकाउंट के बारे में आप सभी को पता होगा लेकिन इसके अलावा भी और भी अकाउंट जोते हैं जिसको जो जो जेनरल यूज करते हैं जो आपका सिर्फिंग अकाउंट उज करते हैं तो साथ उनको ये साथी चीजे पूरी डिटेल में नहीं पता होती है तो मैं आज आप उनको बताने वाला हूँ, जो सिर्फ current account, saving account उज़ करते हैं, इसके अलावा भी आपके accounts होते हैं, उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, तो चार तरीके का आपका account होता है, चार चीजे में आप सभी ने सुना होगा, कि current account, saving account आपने सुना होगा, लेकिन दो और दो और account से उसके बारे में आपको बताऊंगा, तो पहले चीजे मैं आपको बताऊंगा, बतादूर से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, कि यह जो banks accounts होते हैं, वो चार प्रकार के होते हैं, पहला होता है आपका saving account, दूसरा होता है current account, चोथा होता है आपका recurring account, और चोथा होता है आपका fixed deposit, fixed deposit का आपने नाम सुना होगा, recurring account का भी आप आपने सुन जाए, saving account होता है और एक current account होता है, इस चारों में क्या difference है, इन चारों का क्या फायदा है, एक एक करके मैं आपको explain कर रहा हूँ, तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा saving account, generally जो भी ह निकालना हो, ATM लेना हो, तो ये सारी चीज़े, saving accounts में आती है, और वो लोग यूज करते हैं, जो daily पैसा निकालना हो, या जमा करना हो, कहीं भेजना हो, तो उसका इस्तिमाल करते हैं, saving account, generally saving account का इस्तिमाल करते हैं, saving account का जो प्रोसेजर होता है, वो यह होता है, कि आपको उ इसमें क्या होता है, कि limitations होती है, limitations होती है, कि आपको इतना पैसा इसमें जमा कर सकते हैं, इतना पैसा मिकाल सकते हैं, saving account जब आप खुलवाते हैं, तो आपको बहुत सारे bank features देते हैं, पहला तो आपको passbook देते हैं, इसके बाद आपको debit card देते हैं, ATM card देते हैं, और इसके प्रिकार का अगर आपके पास account है याणि saving account है तो इस प्रिकार की services आप जो है इस्तेमाल कर सकते हैं आपको इस पर ब्याज भी मिलता है आपके पास debit card, ATM card भी मिलता है, passbook भी मिलता है, checkbook भी मिलता है आपको internet banking भी मिलती है और mobile banking भी मिलती है तो generally हम लोग use करते हैं इसके अला account आपके जहन में आता है, इसका मतलब यह होता है कि आप business से जुड़ा आगनी है, business से जुड़ा कहने का मतलब यह है कि आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा है और आप पैसों काफी ज़्यादा लेन देन करते हैं, आपको कोई भी limitation जिसमें नहीं होती है, आप किसी गोई अपने account में बगवाना चाहते हैं, कितना भी पैसा हो आप मगवा सकते हैं, इसमें जो users होते हैं, उनको आपके ब्याद से कोई लेना देना नहीं होता है, आपको ब्याद जो है नहीं लेना देना होता है, उसमें पैसा लेना देना जितना भी करना चाहते हैं, आप कर सकते ह इसमें भी आपको checkbook मिलता है इसमें आपको extra पैसा भी मिलता है आपको company भी पैसा देती है कि आप इस पैसे का इस्तेमाल करकर आप अपने चीज़ों को बढ़ावाद दे सकते हैं यानि कि जब आप current account उसकरते हैं तो आपको एक limited वाला आपको एक जो card मिलता है credit card जिसको बोल current होता है तो यह होगा current current is basically used for the business purpose आपको बहुत ज्यादा पैसा लें दिन करना है किसे को ज्यादा बेजना है किसे से ज्यादा लेना है तो आपको current account का इस्तेमाल करना पड़ता है तो यह होगा आपका दूसरे चीज़ तिसरी जो कि unknown है कई लोग नहीं जानते हैं और कई ल होता है कि हम monthly wise एक amount जो है bank के साथ deal करते हैं कि इतना amount हम monthly आपको pay करेंगे यानि कि अपने account में इतना monthly डालेंगे इसके बाद आपका एक time period होता है कि हम जो है 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल, 6 साल, 7 साल, 8, 9, 10 साल तो आपका एक limit time होता है कि इतने साल तक हम पैसा जमार करें आप क्या होता है कि bank पहला नमर आपका amount देखता है कि आप monthly कितना amount pay करेंगे प्लस आपका time duration देखता है कि आप कितने दिनों के रिए pay करते हैं और उसके अनुसार जो bank की rule होते हैं कि इतना percent आपको spend trust मिलेगा, इतना percent आपको ब्याज मिलेगा, फिर आपको बतारेगा कि आ आप इतना पैसा जमा करते हैं, इतने time period के लिए जमा करते हैं, तो आपको जो है इतना ब्याज, इतना interest मिलेगा, तो उसके अनुसार mind setup करकर आदमी जो है इसका इसका इस्तिमाल कर सकता है, इसका disadvantage या फिर advantage कहीं तो यह है कि अगर आपने 10 साल के लिए recurring account का करा लिया, तो आपको monthly जो है, उतना पैसा जमा तो करना ही पड़ेगा, प्लस अगर आप पहले चाहें पैसा निकालना, तो आप नहीं निकाल सकते हैं, इस बात को आपको ध्यां रखना है, और आपने जो time limit दिया है, उसके बात से ही जाकर आपका पैसा निकल जाएगा, और उस time का जो interest rate होगा उसके निकालना चाहें, तो फिर इस case में ऐसा नहीं होता है, तो यह आपका recurring account, चोथा और सबसे महत्तोपूर्चीज है आपका fixed deposit, इसको हम FD बोलते हैं, आप सभी को पता होगा FD, FD आपने चुना होगा, तो FD मतलब fixed deposit, यानि की fixed मतलब एक बार में deposit मतलब दे दिये, यानि की fixed deposit, यानि की इकठा पैसा एक बार दे दिये, अब इस पे भी bank देखता है कि आप जो है इकठा कितना पैसा दे रहे हैं, और कितने समय के लिए दे रहे हैं, तो उसके अनुसार जो उनका interest rate होता है, उन जमा करते हैं उस दिन से आपका ब्याज़न में शुरू हो दालता है और फिर एक particular time date जो दिये होते हैं उसके बाद से आप चाहें तो उस पैसे को withdraw कर सकते हैं और उसका जो interest उसका जो ब्याज होगा company आपको provide कर देगे और इसमें यह भी नियम है कि fixed deposit जब कर देते हैं तो time period खतम हो जाएगा उसी के बाद आपका पैसा मिलेगा नहीं तो बीच में भी ऐसा plan होता है कि उसको तोड़कर शायर आप निकाल सकते हैं उस दिन का जो percentage बनेगा वह आपको provide कर दिया जाएगा तो यह जानकारी थे मुझे लगा कि आप सभी को बताना चाहिए कि आखिर का what is difference between the current and saving and the carrying and the fixed deposit और basically जो accounts होते हैं how many types जो मैं आपको बताया explain किया अगर इसमें कुछ जानकारी छूट गई होगी तो आप जरूर हमें comment box में पूछे हैं कि आखिरकार इसमें क्या होता है क्या नहीं होता है क्योंकि बहुत चीज़े होती है जो कि छूट जाते हैं जो कि comment box में जरूर बता है मैं आपको इसकी जारी जानकारी जो है आपको प्रुवाइट करूंगा अगर यह वीडियो पसंद आया तो इसको like comment शेयर करें चैनल को पसंद करते हैं तो subscribe करकर जरूर जूड़े अगर आप मुझसे जुना चाहते हैं तो आप मुझे facebook, instagram, twitter पर जाकर आप इसकी जारी जूड़े नहीं तो मुझे डिस्क्रिप्शन में लिंग दे तो आप से जूड़ सकते हैं आप सभी को बहुत बोलताने बाद नमास्त्राइब